नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्ष्ट नाइन न्यूज और मैं हूँ आप सब की होस्त्रप्ती एक बार फिर से लेकर आई हूँ आप सब के लिए ये खास रिपोर्ट और इस खास रिपोर्ट में हम बात करने वाले हैं इश्वर्या राय बच्चन की बादी श्रीमा के बार श्रीमा के लिए श्रीमा की खुशी में शरीक होने के लिए ही जब पहली बार बच्चन परिवार ने इश्वर्या के माईके में कदब रखा बड़ी शांदार तरीके से उनका स्वागत किया गया था जी हां इश्वर्या के माईके में अमिताब जया अभिशेक से लेकर पह अश्वर्या लेकर आई थी अपनी भावी की कुछ भड़ाई जहां उनका स्वागत करते में सभी खुश हुए जया आपने दुश्टी बहु की ही तरहा श्रीमा पर प्यार लोटा रही थी अन्मिताब भी कुछ ऐसा ही करते नजर आए थी कितना भव्य उनका स्वागत हुआ अश्वर्या के माईके को लेकर ये कुछ खास रिपोर्ट जी हां इश्वर्या के माईके में जब श्रीमा राय इश्वर्या की भावी का बेबी शावर और्गनाईज किया गया था ये वही मौका था जब बच्चन परिवार को स्पेशल इंविटेशन का इश्वर्या के मा दैड की तरफ से मिला और इस मौके पर एश्वर्या खुद भी अपनी भावी के लिए तौफे लेकर आई एश्वर्या की मां वरिंदा ने खुबसूरत फूलों से सचा कर वड़ी धूमधाम पार्टी और्गनाईज गी एश्वर्या के पूरे खांदान को इस मौके पर पर पहुंचे थे जिहां खुद यलो रंग की खुबसूर साड़ी में घजरा लगा कर पर इश्वर्या इस मौके पर नज़र आई थी तूर्या की प्यारी सी भावी के लिए मताब बर्चन अपनी पत्नी जया के साथ तौफे भी लेकर आए थे जिहां तौफे लेकर वाए थे क्योंकि ये बेबी शावर था श्रीमा रा llama इस मौके पर भला इश्वर्या का पूर्वार खुश यू नहों जिहां श्रीमा रय की गोद्भराई करश और इश्वर्या की वो भावी जूर मिसेज इंडिया की रान राव प्र रह चुकी आदित्यराय इश्वर्या के एक लोते भाई है और ऐसी खुशी के मौके पर आदित्यराय इश्वर्या श्रीना विरिंदा कृष्णा अभिशेग इन सबने मिलकर स्वागत किया था अभिशेग के परिवार के बुष्वर को यानि की दिखाई दिये थे साथ में अमिताब जय अपने बहों के सुराल पहुचे वे और ऐसी खुशी के मौके पर इनके पहुचने पर सभी की खुशी साफ आप देख सकते हैं तो दोस्तों आज आपने बॉलेवुड गॉसेट इस शो में देखा किस तरस यानिताब बच्चन के पूरे परिवार का इश्वर्या के माइका में स्वागत हुआ था अब वक्त हो चला है आपसे इजाज़त लेए जी हाँ ऐसे ही बच्चन परिवार से जोड़ी दर्चस्त खाबरों के लिए आप जोड़ी रहें नेक्स्टो नाइन यूस के साथ और मुझे यही दीजिये इजाज़त नमस्कार